Hello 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 hello, good evening everybody, कैसे हैं आप सभी? एग्जाम में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। प्रीवियस क्लास के अंदर मैंने आपको सॉइल मैकेनिक्स के क्वेश्चन कराए थे और आज हम surveying के क्वेश्चन करेंगे आपके UPMRC के लिए। बताइए आप सभी कैसे हैं एक बार। Good evening. क्या ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है? मेरी आवाज़ सभी को आ रही है? जल्दी बोलिए एक बार। स्टार्ट करें क्लास को। सही बच्चे एक बार क्लास के अंदर आ जाएंगे, फिर हम स्टार्ट करते हैं। और surveying के जो क्वेश्चंस हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, उसका सेट मैं आपके लिए लेके आया हूं, वो सभी आज करेंगे, ठीक है? करें स्टार्ट? आओ भाई जल्दी। मेरी आवाज़ सभी को आ रही है? एक बार कमेंट करके बता देंगे आवाज़ आ रही है क्या? ठीक है, <clears throat> चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। एक बार कमेंट करके बता देंगे आवाज़ आ रही है आवाज़। हेलो जी, हेलो देवराज जी। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपके पास क्या है, क्रिसमस का अभी हम बिगेस्ट ऑफर लाए थे 199 का, और मुझे लगता है ये खत्म हो चुका है अब, तो जिन बच्चों ने अभी तक परचेज नहीं किया है वो जाके परचेज कर सकते हैं इसको, ठीक है। दूसरा आपके पास एक फाउंडेशन बैच चल रहा है 50% ऑफ पे, और ये आपके पास SSC JE MAINS का चल रहा है, जो आपकी टेस्ट सीरीज है वो भी आपकी स्टार्ट हो चुकी है, वो जाके आप इसको देख सकते हैं आपके everexam डॉट ओ आर जी की वेबसाइट पर और ऐप पर। इस पर भी अभी प्राइस 20% ऑफ है, 2399 का हो गया ही, आप जाके इसको देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन करते हैं फिर जल्दी, थोड़ा स्पीड से करेंगे क्योंकि आप सबने सब कुछ पढ़ रखा है, बस मुझे समझाना है और क्वेश्चन करवाना है। क्वेश्चन है वो पढ़ो ध्यान से और जवाब दीजिए क्या आंसर होगा इसका। लिखो आपसे, reconnaissance survey for determining the feasibility and estimation of scheme fall under the classification based on. जो आप रिकनेसेंस सर्वे करते हैं, कि आप एक रफ सर्वे करते हैं कि भाई जाके देख लेंगे कि मेजरमेंट कैसा है, कहाँ पे इंस्ट्रूमेंट रखना है, कैसी यहाँ पे ज्योग्राफी है, वो सब चेक कर लेते हैं, वो किस टाइप के सर्वे के अंदर आता है, ठीक है। तो ध्यान रखिए इस बात को, it is called the object of surveying. Object of surveying का मतलब ये होता है कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है। जैसे हम बात करते हैं इसके अंदर डिफरेंट टाइप के सर्वे और आता है, जैसे कॉन्टूर सर्वे हो गया मेरे पास, या आपके इंजीनियरिंग सर्वे हो गया, सब क्या होते हैं, ये सब आपके ऑब्जेक्टिव होते हैं कि आपके surveying का ऑब्जेक्टिव क्या है। एक होता है मेरे पास कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट आपने यूज किया, आपका पर्पस क्या है, उन सब टाइप पे हम आपके डिस्क्राइब करते हैं। लेकिन यदि मैं रिकनेसेंस सर्वे की बात करूंगा तो ये आपके पास क्या है, ऑब्जेक्ट ऑफ सर्वे की बात है। यदि आप नेचर की बात करेंगे तो टोपोग्राफिकल नेचर कैसी है, या फिर आपके पास मैन मेड फीचर्स हैं या नेचुरल फीचर्स में ये आपका आ जाएगा। लेकिन reconnaissance, military survey, engineering survey सब क्या आते हैं, आपके ऑब्जेक्ट ऑफ surveying के अंदर आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। सबको दिख रहा है ना क्वेश्चन आपको? बोला गया क्वेश्चन में आपसे with the following statement is correct, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट, करेक्ट है? लिखा हुआ आपके पास, in a retrograde vernier n minus k one division on the primary scale are divided into the division on the n division on the vernier scale. जो आपका रेट्रोग्रेड वर्नियर होता है उसमें क्या होता है कि क्या कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट पूछा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ध्यान रखेंगे जो रेट्रोग्रेड वर्नियर होता है उसमें आपके पास क्या होता है, एन प्लस के वन डिवीजन होते हैं, एन प्लस के one division of, N plus के one division of the primary scale divided into N division of, N division on vernier scale. तो जो ऑप्शन वन है वो गलत है। A double vernier consist of two simple vernier placed end to end और forming the one scale with the zero in the centre. जो आपका डबल वर्नियर होता है उसके ज-, सेंटर पे जीरो होता है और जो रीडिंग है वो दोनों साइड में हम मेजर करते हैं, इधर भी और इधर भी। तो जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट है। In extended vernier two N plus one of primary scale की बात कर रहा है, तो ये भी स्टेटमेंट आपका गलत है, क्योंकि क्या होता है यहाँ पे टू एन माइनस के वन होता है प्राइमरी स्केल का, ठीक है, प्राइमरी का is equals to N division of vernier scale के बराबर होता है। ये भी गलत हो गया। In a direct vernier N plus के वन प्राइमरी स्केल, जो डायरेक्ट वर्नियर होता है उसमें एन माइनस के वन डिवीजन होते हैं, एन माइनस के one division of primary scale, primary scale आपके एन डिवीजन के बराबर होते हैं आपके वर्नियर स्केल के। तो ये वाला स्टेटमेंट भी आपका गलत है, तो जो स्टेटमेंट हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा, बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Hypotensile allowance is given by the expressions adopted in the standard convention. जो आपका हाइपोटेंस अलाउंस होता है उसकी वैल्यू क्या होती है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। जल्दी जवाब दीजिए। देखो क्या होता है, आपको पता होना चाहिए जो फॉर्मूला होता है सेक थीटा माइनस के वन इंटू मेजर डिस्टेंस होता है। इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूं। ये मेरे पास क्या है, ये एंगल थीटा है, यदि ये डिस्टेंस एल है तो आपको पता है कि यहां तक मैं डिस्टेंस को एल मान सकता हूं, लेकिन आपको पता है जो इंक्लाइंड डिस्टेंस है वो हमेशा ज्यादा होती है, ठीक है, जो इंक्लाइंड डिस्टेंस होती है वो हमेशा ज्यादा होती है आपके पास क्या, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस से, ये भी आपको पता है। तो मैं आपसे पूछूं कि L plus के एक्स इंटू कोस थीटा क्या आपके एल के बराबर है, तो आप क्या करेंगे, L sec theta minus L is equals to X कर देंगे, ठीक है। तो यहां से जो एक्स होगा वो आपके पास एल सेक थीटा माइनस के वन हो जाएगा। तो ये जो आपकी एक्स्ट्रा वैल्यू आई है, जो आपकी हॉरिजॉन्टल सरफेस से आप इंक्लाइंड सरफेस में चले, जो आपकी ये एक्स्ट्रा लेंथ आई है, इसी को हम हाइपोटेनस अलाउंस के नाम से जानते हैं, और उसकी जो वैल्यू होती है वो एल सेक थीटा माइनस के वन के बराबर होगी। तो आंसर क्या है इसका? आंसर है यहाँ पे सी, एंड सी इसका answer for this question. Question number four करेंगे। सारे क्वेश्चन अच्छे हैं, एग्जाम में आ सकते हैं, ध्यान रखेंगे।
The clogging of chains ring with the mud introduced with the error defined in the standard way. ये क्या बोल रहा है कि यदि आपके पास चेन रिंग के अंदर एक मड फंस गया है तो उसकी वजह से किस टाइप के एरर होंगे, नेगेटिव कॉम्युलेटिव एरर होंगे, पॉजिटिव कॉम्युलेटिव होंगे या फिर कंपनसेटिंग एरर होंगे। बोले जल्दी से। अच्छा सवाल है, एग्जाम में आ सकते हैं सवाल। कैसे होंगे तो ध्यान रखिए, देखो क्या होगा, यदि मेरे पास ये आपकी आ, क्या है, चेन है। अब क्या हुआ, इस चेन के अंदर यदि मड फंस गया है तो आपके पास क्या होगी, जो आपके पास जो आपके पास चेन होगी क्या वो आपके पास टू शॉर्ट नहीं हो जाएगी, चेन आपके पास टू शॉर्ट हो जाएगी। तो क्या होता है, जब आपकी रिंग होती है वो ऐसी होती है, देखो ऐसी। अब क्या हुआ कि इसमें ना, इसमें यदि मड फंस गया तो ये ऐसे नहीं जा पाएगी, ये ऐसे जाती है ऐसे, लेकिन यदि मड फंस गया तो ये यहीं रुक गई। तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से आपके पास जो चेन है वो टू शॉर्ट हो गई। अब छोटी चेन से मेजर्ड वैल्यू हमेशा ज्यादा आती है, ये आपको पता है। तो यदि हम बोलेंगे कि आपसे पूछूं कि मैं एरर क्या होगा, तो आप बोलोगे एरर आपका हो जाएगा मेजर्ड वैल्यू माइनस के ट्रू वैल्यू। मेजर्ड वैल्यू मेरे पास क्या आएगी, हमेशा ज्यादा आएगी यदि आप टू शॉर्ट से मेजरमेंट करेंगे तो। तो क्या होगा, मेजर्ड वैल्यू आपकी ट्रू वैल्यू से बड़ी हो गई तो एरर आपके पॉजिटिव आ गए। और जब पॉजिटिव एरर आते हैं तो यहां पे ऐसे नहीं है कि कोई आपके कंपनसेटिंग एरर आए हैं, ये आपके वो एरर हैं जो हमेशा कॉम्युलेटिव में बढ़ते रहेंगे, हमेशा आपकी जो मेजर्ड वैल्यू है वो ज्यादा ही आती रहेगी, इसलिए हम बोलते हैं कि वैल्यू हमेशा बढ़ती ही रहेगी। तो आंसर जो रहेगा वो आपका बी रहेगा, and B is answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर फाइव करेंगे और इस क्वेश्चन के आने के चांसेस आपके 99% हैं। ठीक है, ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ये आपका है 8 डिग्री 30 मिनट ईस्ट, ये लिखा हुआ है यहाँ पे। जो क्या लिखा हुआ क्वेश्चन में, ध्यान से पढ़ेंगे क्वेश्चन को, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में जिनको हम छोड़ देते हैं। बोला गया क्वेश्चन में आपसे क्या, in a old map a line A B was drawn, the magnetic bearing आपको दी हुई है इतनी 5 degree 30 minutes, the magnetic declination at the time being 1 degree east. ये मेरे पास क्या है, ये आपका ट्रू नॉर्थ है, ये आपके पास क्या है, मैग्नेटिक नॉर्थ है। ठीक है, यहां पे आपके पास क्या है, एक लाइन है ए बी। ठीक है, इसका जो एंगल है वो आपका 1 डिग्री दिया हुआ है ईस्ट में। आपको पता है ट्रू नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच में जो एंगल होता है उसी को हम डिक्लिनेशन के नाम से जानते हैं। ठीक है, दूसरा जो मैग्नेटिक नॉर्थ है और जो ए बी लाइन है उसके बीच का जो एंगल दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, 5 degree 30 minutes. Magnetic north से यदि आप सर्वे लाइन को मेजर करेंगे तो आपकी मैग्नेटिक बियरिंग आएगी, यदि आप ट्रू नॉर्थ से कैलकुलेट करेंगे तो आपकी ट्रू बियरिंग आएगी, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो यदि मैं आपसे पूछूं यहां पे कि ट्रू बियरिंग क्या होगी, तो आप बोलोगे मैग्नेटिक बियरिंग में डिक्लिनेशन को ऐड कर दीजिए, डिक्लिनेशन को ऐड कर दीजिए। मैग्नेटिक बियरिंग कितने मेरे पास? 5 डिग्री 30 मिनट्स। डिक्लिनेशन मेरे पास कितना है? 1 डिग्री। तो क्या है मेरे पास 6 डिग्री 30 मिनट नहीं आ जाएगा? ये आपका फर्स्ट बार हो गई। फिर बोल रहे हैं आपसे सेकंड में, the magnetic declination at the time of being 1 degree east, if the present magnetic declination आपके पास दिया हुआ है इतना, क्या बोल रहा है, यदि आपका प्रेजेंट मैग्नेटिक डिक्लिनेशन इतना हो जाता है तो उस टाइम पे आपकी मैग्नेटिक बियरिंग क्या होगी। अब क्या है कि ये तो ओल्ड मैप था, अब आपका न्यू मैप बना। ये आपका ट्रू नॉर्थ है, ये आपका मैग्नेटिक नॉर्थ है। इनके बीच का जो गैप दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है? 8 डिग्री 30 मिनट्स। जबकि आपकी जो मैग्नेटिक बियरिंग, जो आपकी ट्रू बियरिंग आई थी वो आपकी कितनी आई? 6 डिग्री आई है। तो क्या ट्रू बियरिंग मेरे पास ये हो गई? कितनी है ये ट्रू बियरिंग मेरे पास? यदि मैं इसको ए बी लाइन मानता हूं, कितनी है मेरे पास? 6 डिग्री 30 मिनट्स। तो आपसे पूछ रहा है कि जो मैग्नेटिक बियरिंग होगी वो क्या होगी। मैग्नेटिक बियरिंग या तो ये आपके पास, या आप ये कैलकुलेट करो, ठीक है, ये कैलकुलेट करो। क्या ये मेरे पास यहां से यहां तक का 8 डिग्री 30 मिनट है, यहां से यहां तक का 6 डिग्री है, तो क्या ये बचा हुआ मेरे पास 2 डिग्री नहीं होगा? क्या मेरे पास ये 2 डिग्री होगा या नहीं होगा? या तो आप ये कैलकुलेट कर लो, या फिर आप यदि मैग्नेटिक बियरिंग से कैलकुलेट करना चाहते हैं तो फिर आप ये कैलकुलेट कर लो, तो ये आपका हो जाएगा 358 डिग्री। अब इसका आंसर 2 डिग्री भी हो सकता है और 358 डिग्री भी हो सकता है, तो आंसर कौन सा रहेगा यहाँ पे? जल्दी बोलिए भाई। दो ऑप्शन हो सकते हैं ना यहाँ पे। आपका ए बी लाइन से मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच का जो एंगल है वो आपका 5 डिग्री नॉर्थ है। देखो क्या है कि बस इसमें जो मैंने गड़बड़ की है वो ये करी है, हम हमेशा मैग्नेटिक नॉर्थ से आपकी ए बी लाइन का मेजरमेंट कर रहे हैं। यदि आपकी ए बी लाइन पीछे रह गई और मैग्नेटिक नॉर्थ आगे आ गया तो हमेशा हम क्लॉकवाइज घूम के ये एंगल को कैलकुलेट करेंगे, पीछे नहीं जाएंगे। मैंने ए बी लाइन से मैग्नेटिक नॉर्थ पे जा रहा हूं, हम ऐसा नहीं करते हैं, हम मैग्नेटिक नॉर्थ से ए बी लाइन का एंगल मेजर करते हैं। इसलिए जो ये एंगल होगा वो आपका 358 डिग्री होगा and it is a correct answer. तो क्या होगा, ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। 358 डिग्री यहां पे आंसर रहने वाला है, 2 डिग्री नहीं होने वाला है, क्योंकि क्या होता है मैग्नेटिक नॉर्थ से ए बी लाइन का एंगल देखा जाता है, और जब हम मेजरमेंट कर रहे हैं तो क्लॉकवाइज घूमेंगे तो क्लॉकवाइज एंगल ये वाला हो जाएगा फिर, और ये आपका 358 डिग्री हो जाएगा। करेक्ट है, याद रहेगा हमेशा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 बोला क्वेश्चन में आपसे regarding the prismatic compass with the following statement is correct. यदि आप प्रिज्मेटिक कंपास की बात करेंगे तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, बोलिए। <clears throat> Good evening, good evening, good evening. बोला गया आपसे कि जो प्रिज्मेटिक कंपास है उसमें यदि आप बात करेंगे तो the object is sighted first, ऐसा नहीं करते हैं। प्रिज्मेटिक कंपास के अंदर प्रिज्म होता है। क्या होता है? प्रिज्म होता है। और जो प्रिज्म है इसमें हम साइटिंग और प्लॉटिंग साथ में कर सकते हैं, ठीक है। तो sighting and reading are done simultaneously, इसके अंदर हम साथ में साइटिंग और रीडिंग दोनों साथ में किया जा सकता है।
ठीक है, हमेशा जो रीडिंग ली जाती है वो आपके पास साउथ एंड से ली जाती है। यहाँ पे 0 डिग्री, यहाँ पे आपका 9 डिग्री, यहाँ पे आपका 270 और यहाँ पे आपके पास 90, ये आपका 180 हो गया, ये आपके पास क्या होगा 270, 360 ये आपका ये हो गया 270 और ये आपका 360 हो गया। ठीक है, तो हमेशा क्या होता है, जो साउथ होता है इसी को हम जीरो एंड मानते हैं और यहीं से आपके पास मेजरमेंट किया जाता है। दूसरा, the compass has a edge bar needle, नहीं, ये ब्रॉड टाइप की होती है, एज बार टाइप की नहीं होती है in the case of prismatic compass. क्या होता है लीस्ट काउंट आपके प्रिज्मेटिक कंपास का? ये आपका 30 मिनट्स होता है और डब्ल्यूसीबी होल सर्कल बियरिंग पे ये काम करता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। बोला गया क्वेश्चन में आपसे the needle of a magnetic compass is generally supported on. यदि आप निडल ऑफ मैग्नेटिक कंपास की बात करेंगे कि जो आपकी मैग्नेटिक कंपास की निडल होती है वो किसके ऊपर सपोर्ट होती है, बोलिए। कोई बात नहीं बेटा, गांव के भी आदमी होते हैं, जानवर थोड़ी होते हैं। बोलो आंसर क्या है इसका। तो ध्यान रखिए इस बात को, क्या होता है मेरे पास, यदि मैं यहां पे बात करूं, ये आपका होता है पायोवेट, इस पायोवेट के ऊपर जहां पे आपकी निडल रुकी होती है, ये आपके पास क्या होती है, यहां पे ज्वेल बियरिंग होती है, ज्वेल बियरिंग होती है जिसपे ये टिका होता है। उसका मेन काम ये होता है कि जो निडल है वो आपकी मुड़े ना, टूटे ना। ठीक है, इसलिए हम क्या करते हैं, इसलिए हम यहाँ पे ज्वेल बियरिंग को यूज करते हैं और बेसिकली हम इसको प्रिज्मेटिक कंपास के अंदर यूज करते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी हो जाएगा। डी इसका answer for this question. Next करिए, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Which of the following statement is correct? The axis of plate level should be parallel to the vertical axis. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है ये आपसे पूछा जाता है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा बनते हैं, तो इनको ध्यान रखेंगे। क्या आंसर इस क्वेश्चन का? The axis of plate level should be parallel to the vertical axis, yes और नो? तो ये वाला जो पहला ऑप्शन है वो गलत है। एक्सिस ऑफ प्लेट लेवल हमेशा परपेंडिकुलर होगा आपके वर्टिकल एक्सिस के, क्योंकि क्या होता है, जो एक्सिस ऑफ प्लेट लेवल होता है वो आपका हॉरिजॉन्टल एक्सिस होता है और उसके परपेंडिकुलर होगी आपके पास क्या, वर्टिकल एक्सिस। दूसरा, the axis of striding level must be parallel to the horizontal axis, ये बात सही है। अब उस बच्चे सोच रहे होंगे सर स्ट्राइडिंग लेवल क्या होता है, स्ट्राइडिंग लेवल क्या होता है मेरे पास, आपके पास क्या होगा, ऐसा इन्वर्टेड वाई शेप देखा होगा आपने, ठीक है, ऐसा वाई शेप देखा है, ऐसा वाई शेप, इनके ऊपर क्या होती है, बबल ट्यूब ऐसे लगी होती है, मतलब इनको ऐसे बनाओ, इस पे क्या होता है, बबल ट्यूब ऐसे लगी होती है, तो क्या होता है आपको वाई शेप में दिखाई देता है, और इसको क्या बोलते हैं, इसी को हम स्ट्राइडिंग लेवल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्ट्राइडिंग लेवल, कि दो वाई शेप के मेरे पास यहाँ पे फ्रेम होंगे, उनके बीच में बबल ट्यूब लगी होती है, उसी को क्या बोलते हैं, उसी को हम स्ट्राइडिंग लेवल बोलते हैं। और ये क्या होता है, हमेशा हॉरिजॉन्टल होता है, आपके हॉरिजॉन्टल के पैरेलल होगा हमेशा। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, जो बी ऑप्शन है वो गलत, वो सही है। The axis of altitude level must be perpendicular to the line of collimation, नहीं, ये आपका क्या होता है, पैरेलल होता है, ये आपका पैरेलल होगा आपके लाइन ऑफ कोलिमेशन के, ठीक है। And the line of collimation must be perpendicular to the, uh, plate level axis, नहीं, ये आपकी हॉरिजॉन्टल एक्सिस के परपेंडिकुलर होती है, ना कि आपके प्लेट लेवल के, ठीक है। तो यहाँ पे जो, uh, डी ऑप्शन है वो भी गलत है, सी भी गलत है, और जो बी है वो आपका मोस्ट अप्रोप्रिएट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे। 9, in a transit theodolite error due to eccentricity of vernier is eliminated by. जो आपके पास ट्रांजिट थियोडोलाइट होती है उसमें जो एरर आते हैं आपके पास इसेंट्रिसिटी के ऑफ वर्नियर के, उसको हम कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं? हम उन वर्नियर का, हम उन वर्नियर का मीन कैलकुलेट कर सकते हैं और उस मीन से आपके पास जो एरर आए हैं इसेंट्रिसिटी के उसको दूर किया जा सकता है। तो बेसिकली हम कैसे करते हैं, बेसिकली हम आपके पास क्या होते हैं, बोथ वर्नियर की रीडिंग को कैलकुलेट करते हैं। आप राइट स्विंग लेफ्ट स्विंग करेंगे, फेस लेफ्ट करेंगे राइट करेंगे, वहाँ से आपकी इसेंट्रिसिटी दूर नहीं हो पाएगी। आपको दोनों वर्नियर का मीन लेना पड़ेगा और जो एग्जैक्ट वैल्यू है उस पर काम करना पड़ेगा, इसलिए हम दोनों वर्नियर पे काम करते हैं, ठीक है। तो बोथ वर्नियर पे काम करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 10 करिए। अच्छा रहे क्वेश्चन आपको, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। ये सब आपके ईएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, ठीक है। ये और जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं मैं आपको लिए यहाँ पे लेके आया हूँ। With the following set of term does not relate to the operation of theodolite. जब आप थियोडोलाइट का ऑपरेशन करते हैं तो इनमें से कौन से टर्म्स को यूज नहीं करते हैं, रिलेट नहीं करते हैं, ठीक है। Transiting and inverting, face left and face right observation, right swing and the left swing, gauging and sounding. तो ध्यान रखिए इस बात को, जो गेजिंग और साउंडिंग यूज किया जाता है वो आपके हाइड्रोलॉजी में हम यूज करते हैं। किस लिए यूज करते हैं? To calculate the depth of the ocean या फिर डेप्थ ऑफ द रिवर को कैलकुलेट करने के लिए हम यहाँ पे यूज किया जाता है। और सब हम यहाँ पे करेंगे, जबकि ये गेजिंग और साउंडिंग नहीं किया जाता। क्वेश्चन नंबर 11 करेंगे। A transit theodolite incidental error due to the eccentricity of vernier. ये मैं आपको बता चुका हूँ, रिपीटेशन क्वेश्चन है, दोबारा रिपीट हो रहा है क्वेश्चन। आपको दोनों वर्नियर की रीडिंग पे काम करना पड़ेगा, उनका मीन लेना पड़ेगा, जब भी आप इसको कैलकुलेट कर पाएँगे। तो ये तो करेक्ट रहेगा यहाँ पे। नेक्स्ट करिए, क्वेश्चन नंबर 12 करेंगे। A theodolite called to be transit theodolite इस telescope can be revolving through the complete revolutions about. किस थियोडोलाइट को आप ट्रांजिट थियोडोलाइट बोलते हैं? ट्रांजिट थियोडोलाइट वो थियोडोलाइट होती है जो आपके 180 डिग्री के एंगल पे घूम सकता है। वो कब घूमेगा? जब आपके पास क्या होगी, हॉरिजॉन्टल एक्सिस होगी और वर्टिकल प्लेन में घूम रहा हो। एक बार आपका थियोडोलाइट ऐसे घूम सकता है, एक बार थियोडोलाइट आपका ऐसे घूम सकता है, ठीक है, ऐसे। यदि ऐसे घूम रहा है तो आपकी वर्टिकल एक्सिस के अबाउट घूम रहा है, ठीक है। यदि ऐसे घूम रहा है तो कैसे घूम रहा है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग घूम रहा है। तो आपको ध्यान रखना है, जब भी हम ट्रांजिट थियोडोलाइट की बात करते हैं तो उसमें क्या होता है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस होती है और आपका वर्टिकल प्लेन होता है, ठीक है। जबकि इसका उल्टा जो होगा वर्टिकल एक्सिस और आपके पास क्या होगा, वर्टिकल एक्सिस और हॉरिजॉन्टल प्लेन होगा, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको हम स्विंगिंग का नाम देते हैं। किसका नाम देंगे? स्विंगिंग का नाम देते हैं। ये भी बात आपको ध्यान रखना। तो आंसर क्या इसका डी हो जाएगा। नेक्स्ट करिए, क्वेश्चन नंबर 13 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 13 बोला गया आपसे, which the following figure indicate the principle of traversing. इनमें से कौन सी फिगर आपको ट्रावर्सिंग के बारे में बता रही है कि जो ट्रावर्सिंग का प्रिंसिपल है उसको फॉलो करती है? बताइए मुझे इस वाले केस में। देखो ट्रावर्सिंग हम तभी यूज कर पाएँगे जब हमें एक की लेंथ पता हो, एक का एंगल पता हो। क्योंकि ट्रावर्स का बनाने का मतलब क्या होता है, जब आप ट्रावर्स बनाते हैं तो आप ऐसे बनाते हैं ट्रावर्स को, ठीक है, ऐसे बनाते हैं ट्रावर्स को। इसमें क्या है, ये वाला एंगल चाहिए या आपको लेंथ चाहिए। जब आपको एक एंगल और एक लेंथ पता हो तभी आप ट्रावर्स को बना पाते हैं। इन सब केस के अंदर आपको क्या है, यहां पे दो एंगल चाहिए, इस वाले केस में क्या चाहिए आपको, दो एंगल चाहिए। इस केस में क्या चाहिए, दो एंगल चाहिए। इस केस में क्या चाहिए, एक एंगल चाहिए, एक लेंथ चाहिए, तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। यहां भी आपको दो एंगल चाहिए, तो इस केस में जो सी ऑप्शन है वो आपका मोस्ट अप्रोप्रिएट रहेगा, क्योंकि उसमें क्या हो रहा है, आपके एक एंगल और एक लेंथ से काम चल जाएगा, ठीक है। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा होगा इसका, इसमें जो आंसर होगा वो आपका सी होगा, क्योंकि इसमें आपके एक एंगल एक लेंथ से काम चल जाना है। गलती नहीं करेंगे, एग्जाम में गलती हो सकती है। नेक्स्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 14 करेंगे। इन ए एनी क्लोज ट्रावर्स, आपके किसी भी क्लोज ट्रावर्स के अंदर if the survey work is error free, आपके क्लोज ट्रावर्स के अंदर क्या हो रहा है, कोई भी सर्वे हो रहा है वो एरर फ्री हो रहा है, then the algebraic sum of all the latitude should be equal to zero, the algebraic sum of all the departure should be equal to zero, the sum of northing should be equal to the sum of the southing. बताइए आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का। जो क्या होता है, जब आपके पास कोई ट्रावर्स है वो क्लोज ट्रावर्स है तो summation of latitude equals to zero आता है, summation of departure equals to zero आता है। ये हम तभी बोल पाते हैं जब आपके पास क्या हो, ट्रावर्स एरर फ्री हो। क्या हो, एरर फ्री हो, क्योंकि जब एरर फ्री होगा तो E X is equal to zero, E Y is equal to zero, ये दोनों आपके जीरो हो सकते हैं।
तभी क्या होगा, तभी आपके पास ये एरर फ्री हो पाएगा। तो लिखा हुआ है आपसे the sum of northing should be equal to the sum of southing, ये दोनों बराबर आए हैं, that means latitude zero ही है। यदि साउथिंग और नर्थिंग दोनों बराबर आ रहे हैं तो दोनों को मिला के जीरो कर सकते हैं हम, ठीक है। तो बताओ मुझे समेशन, ये बोला sum of northing, sum of northing equals to sum of southing, तो क्या हम बोलते हैं sum of northing minus sum of southing equals to zero. क्या यही आपका लैटिट्यूड होता है? क्या यही आपका लैटिट्यूड होगा या नहीं होगा? तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, डी हो जाएगा। डी इसका answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर 15 करेंगे। सारे अच्छे क्वेश्चन हैं, एग्जाम में आ सकते हैं, तो बड़े प्यार से मजे से लेके पढ़िए, ठीक है। UPMRC में मेट्रो में अपनी जॉब ले लो एक। क्यों भाई मुन्ना सिंह, सही कह रहा हूं मैं? क्यों कविता जी? मार्च में होगा आपका पेपर, बताइए आंसर क्या है इसका। बोला क्वेश्चन में आपसे the sensitivity of bubble tube is level would be, जो सेंसिटिविटी ऑफ बबल ट्यूब है उसके लिए हम अल्फा को डिस्क्राइब करते हैं। अल्फा का फॉर्मूला क्या होता है, D by R is equals to S by N into D into 206265। यहां से आपके पास क्या होता है, सेकंड में आंसर आता है जो आपकी सेंसिटिविटी ऑफ बबल ट्यूब को डिस्क्राइब करता है, ठीक है। सेंसिटिविटी ऑफ बबल ट्यूब आपके रेडियस ऑफ कर्वेचर के बढ़ने पे बढ़ती है, तो ये घटेगी नहीं, ऑप्शन ए गलत। Diameter of tube is increase, तब भी आपकी सेंसिटिविटी बढ़ेगी, ये क्या होगा, ये भी आपका ऑप्शन हो जाएगा गलत। The length of vapour bubble is increase, तब भी आपकी बबल ट्यूब की जो सेंसिटिविटी है वो बढ़ जाएगी। The viscosity of liquid increase, यदि आपने विस्कोसिटी को बढ़ा दिया तो आपके पास जो बबल होगा वो कम सेंसिटिव होगा। क्यों? तो क्या होगा, क्योंकि उसके बाद क्या होता है, कोहेजन और एडिशन हो जाता है। यदि कोहेजन एडिशन होगा तो सेंसिटिविटी क्या होगी, हमेशा अपने आप ही कम हो जाएगी। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, जो डी है वो आपका मोस्ट अप्रोप्रिएट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 करेंगे। आरआरबी जे के लिए भी आपके पास मैं स्टार्ट करूंगा, ठीक है। हाँ वो भी हम स्टार्ट करेंगे, पहले अभी आप UPMRC दे लो। अभी हम क्या है ना कि मेंस के बैच में बिजी हैं, आपकी जो क्लास है, ठीक है, आपकी जो क्लास है वो अभी ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों चल रही है आपके दिल्ली के अंदर मेंस की, तो का, का टाइम कम बच रहा है। लेकिन आपने बहुत बहुत बोला है कि सर UPMRC को सेट करवा दीजिए, तो मुझसे रुका नहीं गया, मैं क्लास लेने के लिए आपकी आ गया हूँ यूट्यूब पे कि भाई आपकी क्लास एक करवा दें एक घंटे की, डेढ़ घंटे की रोज़ाना, वरना बहुत ज़्यादा, आ, बिजी स्केड्यूल चल रहा है अभी मेंस का, तो इसलिए हमें टाइम कम मिल रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, हम जल्दी स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आरआरबी जे के लिए भी जल्दी स्टार्ट करेंगे, ठीक है। दिल्ली में आपके पास यहीं पे है, आ, नेहरू विहार पड़ता है यहाँ मुखर्जी नगर के पास में, यहीं पे आपकी ऑफलाइन कोचिंग चल रही है मेंस की।
ठीक है, with the following method of levelling eliminate the error due to curvature and the refraction. यदि आपके पास क्या होता है, सबसे पहले मुझे ये बताओ कि जो कर्वेचर का एरर होता है वो कैसा होता है। जो कर्वेचर का एरर है वो आपके पास क्या होता है, वो आपका होता है माइनस के D square by two R. इसको हम लिखते हैं माइनस के zero point zero seven eight five D square. यहां पे जो डी होता है वो किलोमीटर में होता है और जो एरर आता है कर्वेचर जो करेक्शन आएगा वो आपके पास क्या आएगा, निगेटिव आएगा। अब बात करेंगे यहाँ पे जो रिफ्रैक्शन का एरर होता है वो क्या होता है, one by seventh of D square by two R होता है। और इसके लिए क्या हो जाती है, प्लस के zero point one one, zero point zero one one बोलेंगे इसको, zero point zero one one two D square हो जाता है। इन दोनों को आप सेपरेटली भी याद रखेंगे और वैसे भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए तो अब यहां पे बात करते हैं, यहाँ पे तो क्या होगा हमारे पास, which the following method of levelling eliminate the error due to the curvature in the refractions. यदि आप लेवलिंग बाय इक्वलाइजिंग करेंगे डिस्टेंस बैक साइड की और फोर साइड की, तो वहां पे क्या होगा, वहां पे कर्वेचर और रिफ्रैक्शन एरर दोनों एलिमिनेट हो जाएंगे। मतलब क्या है, या तो आप रेसिप्रोकल लेवलिंग करो तो वहां से क्या होता है, लाइन ऑफ कॉलिमेशन का एरर, लाइन ऑफ या फिर मेरे पास कर्वेचर एरर, रिफ्रैक्शन एरर आपका पार्शियली होता है पर हो जाता है एलिमिनेट, या फिर आप बैक साइड फोर साइड दोनों पे काम करो तो वहां से क्या होते हैं, ये सारे एरर आपके एलिमिनेट हो जाते हैं by the help of this. Question number 17 करेंगे, क्वेश्चन नंबर 17 करिए। बोलोगे आपसे the following statement in surveying operations the word reciprocal can be associated with ranging, levelling, contouring. बताइए, जब आप, जब आप रेसिप्रोकल की बात करते हैं तो रेसिप्रोकल के अंदर किस पे काम किया जाता है, रेंजिंग पे काम किया जाता है या फिर लेवलिंग पे काम किया जाता है, कॉन्ट्यूर पे। कॉन्ट्यूर पे की जब भी हम बात करते हैं तो हम क्या करते हैं, सेम एलिवेशन पे काम करते हैं, लेकिन रेसिप्रोकल लेवलिंग पे हम कभी भी सेम एलिवेशन पे काम नहीं करते हैं। यदि आपका एलिवेशन का कोई डिफरेंस भी होगा तब भी हम काम कर सकते हैं। तो यहां पे जो ऑप्शन होगा वो फर्स्ट एंड सेकंड रेंजिंग और लेवलिंग ऑप्शन सही हो जाएगा, 1 एंड 2, और जो थर्ड वाला ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा। ठीक है, कॉन्टूर पे हम काम नहीं करते हैं, तो बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। अरे ठीक आ रहा बाहर समझ में तुम्हें? अरे भाइयों बता दो मुझे कितनी बात कि थारो समय में आरो ना आरो, आरो है तो फिर हम आगे बढ़ाओ, ऐसे पढ़ाऊं मैं तुम्हें तब आपको अच्छा समझ में आएगा, है या फिर बिल्कुल डिसेंट वे में। देखो बेटा ऐसा होता है कि इंस्ट्रूमेंट आपका ए पे रखा होता है तो स्टाफ रीडिंग ए पे और बी पे दोनों पे कैलकुलेट करना। अच्छा आर ओ फिर ठीक है।
चलिए, two station P and Q पे आपके रखे हुए instrument at P and Q. तो स्टाफ रीडिंग मेरे पास क्या है? स्टाफ रीडिंग आपने पी पे कैलकुलेट करी, क्यू पे कैलकुलेट करी। ये क्वेश्चन आपके यूपी का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है। अभी यूपी आरएल का पेपर हुआ, क्वेश्चन टपको, एलएमआर से पेपर हुआ तब भी टपको, ठीक है। तो यूपी का, यूपी पीएसएल का पेपर हुआ तब भी टपको, तो हर जगह आ रहा है क्वेश्चन। तो भाई इस क्वेश्चन को ध्यान रखियो, यहां से क्वेश्चन जरूर आओगा, है ना। तो देखो ध्यान समझो इस क्वेश्चन को ना, एक बार एक बार समझ लो ध्यान से, बाबा फिर रिटर्न ना पड़े आपको। देखो क्या है, आप मुझे स्टाफ रीडिंग देख के बताओ, पी पे आपकी रीडिंग रखी हुई है और क्यू पे निकाली आपने, तो मुझे बताओ कि जो रीडिंग है क्या वो पी पे कम आ रही है और जो रीडिंग है आपके क्यू पे वो ज्यादा आ रही है। तो मतलब यही है कि जब रीडिंग आपके क्यू पे ज्यादा आ रही है तो क्या वो कम एलिवेशन पे है, क्या ये आपके ज्यादा एलिवेशन पे है? भाई सिंपल सा कंसेप्ट है ना कि यदि आपके पास ऐसा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, इंस्ट्रूमेंट यहां पे रखा हुआ है, आपने स्टाफ को यहां पे रखा, रीडिंग यहां पे कैलकुलेट की, आपने स्टाफ को यहां रखा और आपका जो इंस्ट्रूमेंट है वो यहीं रखा हुआ है, तो यहां रीडिंग ये आएगी। मुझे बताओ ये रीडिंग बड़ी है या फिर ये रीडिंग बड़ी है? तो आप बोलोगे जो रीडिंग आपकी पी, पी पे और क्यू पे आएगी, पी पे हमेशा रीडिंग कम होगी क्योंकि ये हायर एलिवेशन पे है, ठीक है। तो यहां पे देखो ध्यान से, जो आपका क्यू पॉइंट है उस क्यू पॉइंट पे मेरे पास क्या है, जो रीडिंग है वो आपकी बड़ी आ रही है। तो समझ जाना इस बात को कि जो मेरे पास यदि आरएल दे रखा है मुझे किसका, पी का, और मुझे क्यू का कैलकुलेट करना है, तो हमेशा यू बात ध्यान रखो कि जो आपकी रीडिंग पी पे आ रही है और जो क्यू पे आएगी, क्यू पे रीडिंग हमेशा आपके पास क्या आएगी, आरएल की वैल्यू वो कम ही आएगी। ये आरएल बड़ा आएगा और ये आरएल आपका छोटा आएगा। तो यहां पे दो टू हंड्रेड आ रहा है। अब 200 से छोटे ऑप्शन दो ही हैं, एक तो यू है और एक यू है, और अब हमें कैलकुलेट करना पड़ो, तो अब हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या होता है, उसके लिए एक फॉर्मूला होता है जो आपको याद करना है। हम ट्रू डिफरेंस कैलकुलेट करते हैं दो पॉइंट का, पी और क्यू का। जो रीडिंग बड़ी है वहां से स्टार्ट करिए, आपकी क्यू पे बड़ी है तो क्यू से स्टार्ट करिए, तो 3.500 माइनस 1.400, ठीक है, प्लस 2.200 माइनस 0.600 डिवाइडेड बाय 2। यहां से जो डेल्टा एच पी क्यू आया, ये आपका ट्रू डिफरेंस आया पी पॉइंट का और क्यू पॉइंट का, ठीक है, ये आपका पॉइंट आएगा। अब मुझे जो आरएल है वो क्यू का कैलकुलेट करना है, तो मैं आरएल ऑफ पी में से ये डेल्टा एच पी क्यू को माइनस कर दूंगा। तो क्या ये मेरे पास 200 वैल्यू है, इसमें से आप एच पी क्यू को माइनस कर दीजिए और जो आंसर आएगा वो आपका आंसर होगा। तो क्या ये आंसर आपके पास 198.15 आएगा, 198.15 आपके पास आंसर होगा मीटर में। अब देखो आपका जो आंसर है वो मैच ना कर रो, कैसे ना कर रो, ये पॉइंट थ्री आ रहा है, ये आपका पॉइंट टू आ रहा है।
ठीक है, लेकिन ये 199 आ रहा है, ये आपका 198 आ रहा है, तो ये नहीं छोड़ के आ जाओ एग्जाम में, जो उसके आसपास आंसर होगा उसको आपको मैच करना पड़ेगा, जो आंसर होगा वो आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ठीक है, तो ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप सब कर देना, एक नंबर आप हमेशा पक्का कर लेना। एक मार्क्स का क्वेश्चन यूपी के लिए फेवरेट क्वेश्चन है, हर बार आपके एग्जाम में आ रहा है। ठीक है, जहां भी कंपटीशन का क्वेश्चन कोई पूछ रहा है तो हमेशा क्वेश्चन पूछ रहा है यहां से, तो आपसे पूछेगा। ठीक है, नेक्स्ट करिए क्वेश्चन नंबर 19 करिए, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। In a plane, in a plane surveying where the graduated staff is observed either with the horizontal line of sight or inclined line of sight, the effect of refraction. क्या बोल रहा है क्वेश्चन में ये? ये बोल रहा है आपसे यदि आप प्लेन surveying कर रहे हैं और ग्रेजुएटेड स्टाफ ऑब्जर्व कर रहे हैं हॉरिजॉन्टल प्लेन साइट में और इंक्लाइंड प्लेन ऑफ साइट में, जो आपका इफेक्ट ऑफ रिफ्रैक्शन है वो आपका कम होगा, क्या उसकी वजह से जो स्टाफ रीडिंग है वो आपकी बढ़ जाएगी या स्टाफ रीडिंग आपकी घट जाएगी या कुछ भी फर्क नहीं पड़ने का उस पर, या डुप्लीकेट स्टाफ रीडिंग आएगी। तो बेटी ध्यान से सुनो, ये क्या है मेरे पास, ये अर्थ सरफेस है, ये आपके पास क्या है, ये आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन है। ठीक है, ये आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन है। Got it, not taken curvature. बेटा कर्वेचर को टेकन अकाउंट नहीं करते हैं, लेकिन एक बात तो समझो, रिफ्रैक्शन एरर तो थोड़ा बहुत हो गई है ना, उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से रीडिंग क्या होगी, समझाता हूं आपको, ध्यान समझो। ये मेरे पास क्या है, ये आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ साइट है और आप ना ऐसे चल रहे हैं, तो क्या होता है रिफ्रैक्शन की वजह से हमेशा क्या होता है, जब रिफ्रैक्शन का एरर आता है तो वो आपके टेम्परेचर के डिफरेंस की वजह से आता है। पहले रियर में था, अब डेंसर मीडियम में आता है। जब रियर से डेंसर मीडियम में आपके पास कोई भी वेव आएगी या कोई भी रेज आएगी, वो अर्थ सरफेस की तरफ झुक जाती है। आ तो ऐसे रही होगी, आप मान लो ऐसा ऐसा आपने मेजरमेंट किया, आपने ऐसा मेजरमेंट किया तो जो रेज है वो आपकी ऐसी आ रही होंगी, लेकिन ऐसे झुक जाएंगी। आपकी जो ट्रू वैल्यू थी आपको यहां पे मेजर करनी थी, लेकिन रिफ्रैक्शन के एरर की वजह से या रिफ्रैक्शन के करेक्शन की वजह से वो ऐसे डिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो आप बताओ स्टाफ रीडिंग यहां पे बड़ी आएगी या फिर यहां पे बड़ी आएगी? तो रिफ्रैक्शन की वजह से जब आपके पास रियर मीडियम से डेंसर मीडियम में आई तो आपकी जो रेज है वो क्या हो गई, अर्थ सरफेस की तरफ झुक जाएंगी और डिफ्लेक्ट हो जाएंगी। जब डिफ्लेक्ट हो जाएंगे तो क्या होगा, आपकी जो स्टाफ की रीडिंग है वो कम आएगी। तो डिक्रीज द स्टाफ रीडिंग। इसलिए क्या होता है, इसलिए आपका जो करेक्शन है वो पॉजिटिव आता है रिफ्रैक्शन का, क्योंकि वहां पर रीडिंग क्या आएगी, कम हो जाएगी। बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। तो कभी आप गलती नहीं करोगे, नहीं करोगे ना गलती। ये बहुत अच्छा अच्छा कॉन्सेप्ट है जो लोग भूल जाते हैं, रट लेते हैं बस इसको। तो आपको मैं समझा दे कैसे काम करते हैं। क्वेश्चन का लेवल कैसा है बताओ मुझे, 10 में से कितने नंबर दोगे, 10 में से कितने नंबर दोगे क्वेश्चन के लेवल में, नंबर दो जल्दी से।
बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। <clears throat> नेक्स्ट करिए। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है refraction error is the least in case of. यदि आप रिफ्रैक्शन एरर की बात करेंगे, क्या करेंगे, रिफ्रैक्शन एरर की बात करेंगे, तो इनमें से किस केस में सबसे कम रिफ्रैक्शन होता है? जल्दी बोलो। बोले तो क्या आंसर है इस क्वेश्चन का? कुछ बोल रहे हैं आपके पास omnimeter, substance bar, tangential tachometer, stadia tachometer. देखो रिफ्रैक्शन जो एरर होते हैं वो लीस्ट होते हैं in the case of substance bar tachometry में। यदि आपके पास जो सब्सटेंस टैकोमेट्री बार है उसमें सबसे कम आपके रिफ्रैक्शन के एरर होंगे। तो क्या होता है, सब्सटेंस बार से हम आपके पास क्या करते हैं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को कैलकुलेट करते हैं और वहां पे जो टारगेट होता है वो आपका फिक्स होता है। जब आपका टारगेट फिक्स हो जाएगा और उसके डिस्टेंस आपको पता होता है पहले से ही, तो वहां पे क्या होगा, ज्यादा बड़ी डिस्टेंस तो है नहीं, तो वहां पे जो एरर होते हैं वो काफी कम पाए जाते हैं। जबकि stadia tachometry, tangential tachometry, omnimeter में हम एक लार्ज डिस्टेंस को कैलकुलेट करते हैं, एक बड़ा एरिया पे आपके पास साइटिंग करेंगे तो वहां पे रिफ्रैक्शन और कर्वेचर एरर दोनों ही कैलकुलेट हो सकते हैं और वहां पे वो होंगे ही। जबकि सब्सटेंस बार में एक मेरे पास क्या होता है, बहुत ही कम डिस्टेंस होती है और फिक्स टारगेट होता है, तो मेजरमेंट ईजी होता है, तो रिफ्रैक्शन करेक्शन एरर को हम नेग्लेक्ट कर देते हैं। ठीक है, 21 करिए, क्वेश्चन नंबर 21 करेंगे। Question number 21, in a horizontal distance measurement the basic formula for distance in stadia tachometry as a additive constant an analytic lens is inserted in the tachometry make this additive constant zero. देखो साफ साफ लिखा हुआ है, यहां से आपके दो क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला, जब आप एनालिटिक लेंस को यूज करते हैं तो आपका जो एडिटिव कांस्टेंट है वो जीरो हो जाता है, ये आपको पता है। दूसरा ये पूछ रहा है कि जो हम इसमें लेंस यूज करते हैं वो कौन सा यूज करते हैं, कौन सा लेंस यूज करेंगे। तो ध्यान रखेंगे जो आपके एनालिटिक लेंस के अंदर जो आपका लेंस यूज किया जाता है वो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस होता है। This is plano convex lens, not a convex lens. Plano convex lens होता है जो आपके ऑब्जेक्ट ग्लास और जो आपके डायफ्राम है, ये आपका डायफ्राम होगा, यहां पे आपका ऑब्जेक्ट ग्लास होगा, उसके बीच में यहां पे प्लेस किया जाएगा। ठीक है, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस को यहां पे हम प्लेस करेंगे। ठीक है, ध्यान रखें इस बात को। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 22 करिए। रोम रोम जी, रोम रोम। निखिल मावी, आज तो आपकी आठ साढ़े आठ घंटे क्लास हुई है, हाँ? सोम की स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की साढ़े आठ घंटे क्लास है मेंस में। तो बच्चे कह रहे हैं हम सुबह नहीं आएंगे साढ़े नौ बजे पढ़ने।
चलो, with the regard the trigonometric leveling, which the following statement is correct to simplest application. बताओ मुझे इस केस में क्या होता है। जो आप ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग करते हैं तो उसके अंदर क्या करते हैं, ठीक हो। देखो ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग के अंदर एक सिंपल कॉन्सेप्ट यूज होता है कि यदि आपने एक एंगल को मेजरमेंट कर लिया तो आप डिस्टेंस को इजीली मेजर कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा आप काम करेंगे। तो यहां पे देखो क्या लिखा हुआ है, determination of elevation of station is based on the observe vertical angle and the horizontal distance. तो हम देखो यदि आपके पास क्या है, यदि आपने वर्टिकल एंगल को मेजर कर लिया, ठीक है, या फिर हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को यदि आपने डिटरमाइन कर दिया on the basis of vertical angle, तो आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। यहां पे आपको कोई स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट यूज नहीं करना है। जब भी हम ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग करते हैं तो हम ट्रिग्नोमेट्री पे ही बेस करते हैं कि आपकी एंगल कितना है, पाइथागोरस क्या काम कर रही है, हम इसी पे बेस कर सकते हैं। जो लिखा हुआ है आपके पास, determination of elevation station is based on the observed vertical angle and the horizontal distance, determination of the horizontal distance is based on the vertical angle. देखो हम इसके अंदर जो आपकी वर्टिकल एंगल को पहले कैलकुलेट करेंगे और उसके बेसिस पे आपकी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को कैलकुलेट करते हैं। देखो दोनों, दोनों चीज में अलग अलग, दोनों चीजों में डिफरेंस है, ध्यान से देखो डिफरेंस क्या है। Determination of the elevation station is based on the observed vertical angle and the horizontal distance. बेटा कभी भी हम आपके ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग के अंदर एलिवेशन को कैलकुलेट नहीं करते हैं, हमें पहले वर्टिकल एंगल पता होगा तभी हम क्या करेंगे, आपकी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को कैलकुलेट करते हैं। आपने देखा भी होगा यहां पे इंस्ट्रूमेंट रखा हुआ है, ये आपको एंगल पता है, आप यहां से ये डिस्टेंस कैलकुलेट कर रहे हैं, फिर ये आपका वर्टिकल एलिवेशन ये कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो पहले आपको क्या होता है, पहले आपको हमेशा ये एंगल पता होना चाहिए और उससे हम डिस्टेंस और एलिवेशन को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। ये नहीं कि डिस्टेंस पता है, एंगल पता है, एलिवेशन कैलकुलेट कर रहे हैं, ये तो बाद की चीज है। पहले हमें हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कैलकुलेट करनी पड़ती है इस एंगल के बेसिस पे, ठीक है। तो आंसर क्या है इसका, बी हो जाएगा। नेक्स्ट करिए क्वेश्चन 23। वैसे तो मुझे लग रहा है कि आपके सिलेबस में नहीं है, आप फोटोग्रामेट्री सर्वे, फिर मैं क्वेश्चन करवा देता हूं, दो तीन क्वेश्चन मैं लाया हूं उसके, ठीक है। आइसो सेंटर की हम बात करते हैं। आइसो सेंटर में मेरे पास क्या होता है, ठीक है, आपका जो वर्टिकल फोटोग्राफ है उसका जो सेंटर होगा, यदि वो टिल्ट को मेजर कर रहा है तो क्या बोलते हैं उसी को, उसी को हम आइसो सेंटर का नाम देते हैं। तो बी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। ये दो क्वेश्चन आपके आ गए थे, ठीक है। इसको मैं हटा ही देता हूं क्वेश्चन को, जैसे कि आप बिल्कुल भी इसमें डिस्टर्ब ना हो। क्वेश्चन 25 करेंगे, क्वेश्चन 25 करिए।
Theory of error and the adjustment deal with the minimization of effect of. Theory of error आपने पढ़ी है, इसमें हम क्या करते हैं, ऑब्जर्वेशन पे काम करते हैं, प्रोबेबिलिटी फंक्शन पे काम करता है, ये मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू हम कैलकुलेट करते हैं। देखो आपसे theory of error and adjustment deal with the minimising the effect of. जब भी हम थ्योरी ऑफ एरर और एडजस्टमेंट में काम करते हैं तो हमें क्या मिनिमाइज करना होता है, ध्यान रखेंगे इस बात को। हमें आपके जो पर्सनल एरर है और जो एक्सीडेंटल एरर होने वाले हैं, जिनको हम कभी भी रिमूव नहीं कर सकते, जो रैंडम एरर होते हैं, उनको हमें कैसे भी करके एलिमिनेट करना होता है। तो आंसर क्या होगा, डी हो जाएगा। डी इसका answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन 26 करेंगे। लिखा हुआ है क्वेश्चन में आपसे, the accordance to the Gauss law weight to be assigned as a proportional to. आपने गॉस लॉ का नाम सुना है, गॉस रूल का नाम सुना है। जब भी हम आपके पास क्या करते हैं, एरर को एलिमिनेट करते हैं, तो हम उसको एक वेट मान लेते हैं। तो ये वेट है वो किसका समेशन होगा, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो ध्यान रखिए इस बात को, जो आपके पास गॉस लॉ है उसके हिसाब से weight to be assign as a proportional to one upon sum of the residual error observed. जितनी आपने एरर को ऑब्जर्व किया उतना आपका वेट कम होगा, जितना वेट आपका ज्यादा होगा उतनी आपकी एरर कम होगी। ये बात आपको ध्यान रखना है। तो आंसर क्या होगा, आंसर हो जाएगा यहाँ पे A, and A is correct answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर 27 करेंगे। The measured radius of circle आपको दे रखी है, आर आपको दे रखी है कितनी, 80 metre. With the possible error आपको दे रखा है, मतलब ई आपको दे रखा है कितना, प्लस माइनस के 0.05 मीटर। ए डायमीटर, अच्छा इस डायमीटर का एरर दिया हुआ है, ओके, मतलब डीआर दिया हुआ है आपको। The error in the computed area, तो एरिया मेरे पास क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एरिया होता है, तो डीए क्या हो जाएगा मेरे पास, 2 pi r into D R, two into pi into अस्सी, और जो डी आर मेरे पास कितना है, 0.05 divide by 2, D R by 2 की वैल्यू मेरे पास क्या है, ये दे रखी है, प्लस माइनस है ये, इसको ऐसे लिख लीजिए 80 into plus minus 0.05 by 2। तो यहां से आपके पास जो एरिया आएगा वो वो एरिया आएगा इसमें आपके पास ये एरर रहे होंगे। तो कितना आ रहा है, 12.56, ओके, प्लस माइनस के, एंड सी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन क्या है, आपसे वॉल्यूम में पूछे तो वॉल्यूम में कैलकुलेट कर लो, लेंथ में पूछे लेंथ में कैलकुलेट कर लो, एरिया में पूछे एरिया कैलकुलेट कर लो, कर लोगे ना सभी। नेक्स्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 28 करेंगे। Question number 28, a parabolic vertical curve is to be set out connecting two uniform grade of 0.6% and 1% and the rate of change of grade आपको इतना दिया हुआ है। तो लेंथ ऑफ कर्व पूछ रहा है। ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। जो लेंथ ऑफ कर्व हम कैलकुलेट करते हैं वो क्या होता है, वो मेरे पास क्या है, चेंज इन ग्रेड Divide by rate of change of grade, rate of change of grade, इन दोनों पे काम किया जाता है। तो यदि मैं चेंज इन ग्रेड की बात करूंगा तो कितना होगा मेरे पास, वो 1.6, क्या ये आपका 0.4 होगा, divide by rate of change of grade कितना मेरे पास 0.06 डिवाइड बाय 30, कितना आ रहा है ये 250 मीटर आ रहा है। ध्यान से देखो कितना आंसर है यहाँ पे, तो पूरा ही आएगा आंसर यहाँ ट्वेल्व, आ, टू हंड्रेड फिफ्टी नहीं आएगा, 200 मीटर पूरा ही आ जाएगा बेटा ये। तो आंसर हो जाएगा सी एंड सी इसका answer for this question. Next करिए, क्वेश्चन नंबर 29 करेंगे, 29 क्वेश्चन नंबर 29 करेंगे। <clears throat> बोला क्वेश्चन में आपसे for a chord of 60 metre, 60 metre की कॉर्ड है आपके पास, mid ordinate for circular curve of 50 metre radius, आपको मिड ऑर्डिनेट कैलकुलेट करना है। तो जो आपकी मिड ऑर्डिनेट होगी उसका फॉर्मूला क्या है, मिड ऑर्डिनेट का फॉर्मूला क्या होता है, आर वन माइनस के कोस डेल्टा बाई टू, ये तो फॉर्मूला होता है। तो मेरे पास क्या है, मुझे पास आर है पर डेल्टा नहीं है, तो पहले क्या करिए, पहले डेल्टा कैलकुलेट करिए। लेंथ ऑफ लॉन्ग कॉर्ड मेरे पास क्या होती है, two R sine delta by two होती है, ठीक है। लेंथ मेरे पास क्या है, 60 है, ये टू इंटू फिफ्टी हो जाएगा साइन डेल्टा बाई टू, तो sixty by hundred is equal to sine delta by two, ये इससे गया, ये बचा आपका पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स आपके पास क्या है, साइन डेल्टा बाई टू की वैल्यू है। अब आप सोच रहे होंगे सर बिना कैलकुलेटर के एग्जाम में कैसे करेंगे इसको, ठीक है, ऐसा दिमाग में आ रहा है आपके, आना चाहिए दिमाग में, आ रहा, नहीं आ रहा है तो कैसे करेगा बेटा ऐसे बिना कैलकुलेटर के। मुझे बताओ कि यदि मैं आपसे पूछूं कि साइन 30 की वैल्यू कितनी होती है, तो आप क्या बोलोगे, वन बाई टू होती है सर, ठीक है। और साइन 60 की वैल्यू कितनी होती है मेरे पास, तो आप बोलोगे रूट थ्री बाई टू होती है। क्या साइन, साइन 30 मेरे पास क्या है, ये वैल्यू है मेरे पास। अब मुझे ना एक काम बताओ कि जो साइन इनवर्स होगा मेरे पास, sine inverse delta by two, sine inverse point six, point six is equal to delta by two के बराबर होगा, ये होगा नहीं होगा? सर सुनने में आया है पेपर लीक हो गया है, बेटा सुनने में जो आया है उसको सुनना बंद कर दो, पेपर की तैयारी करो अपने, ठीक है, जो सुनने में आ रहा है।
गजब ही लड़के हैं, पढ़ लो पहले। चलिए ये बात सही हमारी आपको साइन इनवर्स पॉइंट सिक्स की वैल्यू आपके डेल्टा बाई टू के बराबर है। तो बताओ मुझे कि क्या ये आपके पास वैल्यू साइन इनवर्स मेरे पास ये है, ठीक है। अब मैं आपसे पूछूँ कि यदि मेरे पास साइन इनवर्स पॉइंट फाइव होता तो क्या ये वैल्यू मेरे पास थर्टी आती? Delta two, delta by two की वैल्यू मेरे पास थर्टी डिग्री आती नहीं आती? जल्दी बोलिए। अब क्या ये वैल्यू मेरे पास इससे ज्यादा आ रही है तो थर्टी से बड़ी वैल्यू आएगी, ठीक है। तो आप एक काम करिए, आप थर्टी पे ही काम कर लीजिए। किस पे काम कर लीजिए? थर्टी पे ही काम कर लीजिए। तो यदि थर्टी की वैल्यू मैं काम कर रहा हूं तो आ, मैं ऐसा बोलूंगा कि मेरे पास जो डेल्टा आएगा, या डेल्टा बाई टू है, वो मेरे पास थर्टी डिग्री आ गया, थर्टी डिग्री। Are के मेरे पास कितनी है? पचास है। वन माइनस के कोस थर्टी ही मान लो अभी आप, थर्टी, और यहां से जो वैल्यू कैलकुलेट करोगे उससे ज्यादा वैल्यू आपके आनी चाहिए, ठीक है, उससे बड़ी वैल्यू आपके आनी चाहिए तभी आप काम कर पाएंगे। उससे जो बड़ी वैल्यू आएगी वो उनमें से एक आएगी, क्योंकि देखो गैप है बीच में, ये दस मीटर है, आपको यहाँ पे टू पॉइंट फाइव मीटर का गैप है, यहाँ पे भी गैप है, यहाँ पे भी गैप है, तो जो गैप है वो काफी बड़ा बड़ा है, तो आप ऐसा कर सकते हैं, आप ऐसा कर पाएंगे, वरना फिर जो आंसर है वो बहुत पास पास होता तो नहीं कर पाते हम, लेकिन दूर दूर है तो हम कर लेंगे, ठीक है। तो आंसर जो होगा वो आपके पास ए आ रहा होगा अप्रोक्सीमेट, उसको आप कर लेंगे, ठीक है। ऐसा करोगे तो आपका आंसर मैच कर जाएगा। Got it? Next करिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी करेंगे। टीसीएस पैटर्न की मैं एक बुक बना रहा हूं आपके लिए, ठीक है। मैं आपको अभी रिवील नहीं करना चाह रहा था, लेकिन मैं आपके लिए बना रहा हूँ टीसीएस पैटर्न की जो बुक है, इसमें सारे जो टीसीएस ने आज तक क्वेश्चन करवाए हैं वो सारे मैं आपको एक जगह दे दूंगा बना के, ठीक है। चलिए, if the angle of deflection of simple curve and its radius is r, then the length of chord, जो लेंथ ऑफ कॉर्ड है उसका आंसर क्या होगा? आपको पता है लेंथ ऑफ कॉर्ड क्या होती है भाई। यदि मेरे पास ये कर्व है, ये मेरे पास क्या होती है? लेंथ ऑफ लॉन्ग कॉर्ड होती है, ये आपकी रेडियस are है, ये क्या है मेरे पास, ये आपका डेल्टा बाई टू ये हो गया। तो आप क्या कर सकते हैं, आप साइन डेल्टा बाई टू का फॉर्मूला लगा सकते हैं। Sine delta by two is equals to L by two, L by two by R, L by two into R. तो जो एल की वैल्यू होगी वो मेरे पास क्या हो जाएगी, two R sine delta by two. ये वैल्यू होती है आपके पास क्या, लेंथ ऑफ लॉन्ग कॉर्ड की वैल्यू हम ऐसे कैलकुलेट करते हैं। हाँ, लाइव प्री, प्री जो पेड क्लास है उसकी लाइव क्लास आपकी मार्च में स्टार्ट होंगी, इसमें आपके पास क्वेश्चन प्रैक्टिस की जाएगी, ठीक है। रविंद्र पांडे, हर सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है वो आपकी मार्च में स्टार्ट होने वाली है, ठीक है ब्रो। तो आंसर क्या है इसका आंसर है यहाँ पे टू आर साइन थीटा या फिर डेल्टा बाई टू पे हम काम करेंगे तो ये आ जाएगा मेरे पास आंसर ये वाला होगा, एंड बी इसका answer for this question. Next question number thirty one करेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, बोलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? If the radius of simple curve is R, then the length of a chord of calculating the offset by the by the method of chord produced should not exceed. आप क्या कर रहे हो, आप अपने पास सिंपल कर्व को सेट आउट कर रहे हैं, वहाँ पे क्या है, वहाँ पे आपके पास क्या होता है, ऑफसेट करते हैं हम, डिफरेंट टाइप के ऑफसेट को यूज करते हैं ना। तो जो आपने वो ऑफसेट को यूज किया, वो लॉन्ग जो आपकी लॉन्ग है कोड है उसको प्रोड्यूस करके किया। तो ये पूछ रहा है जो लॉन्ग कोड आप प्रोड्यूस करते हैं वो कितनी रेडियस की चेन या लेंथ तक हो सकता है, ठीक है। तो and the length of chord मेरे पास कितनी हो सकती है, तो जो लेंथ ऑफ कोड है वो आपकी आर बाय ट्वेंटी से ज्यादा एक्सीड नहीं करनी चाहिए। क्या नहीं करनी चाहिए, आर बाय ट्वेंटी से ज्यादा एक्सीड नहीं करनी चाहिए, आर बाय ट्वेंटी से ज्यादा एक्सीड नहीं करनी चाहिए, ये आपका रूल होता है, ठीक है। गॉट इट। चलिए क्वेश्चन 32 करिए। Question number 32, Which the following method is computing the area assume that short length of boundary between the ordinates are parabolic in arcs? आप क्या करते हैं, आप अपने अप्रोक्सीमेशन पे काम करते हैं। बोलिए। बोलिए। With the following method of computing the area, assume that short length of boundary between the ordinates are parabolic arcs. तो क्या होता है, जब हम आपके पास एरिया कैलकुलेशन करते हैं, अप्रोक्सीमेशन कैलकुलेशन करते हैं, यदि आपके पास पैराबोलिक आर्क है तो हम सैमसन रूल पे काम करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, आपके सैमसन रूल पे काम करते हैं 1/3 पे। एक बात और ध्यान रखेंगे, जो सैमसन 1/3 रूल है वो आपका तभी यूज किया जाता है जब आपके पास क्या होते हैं, ऑड नंबर ऑफ ऑर्डिनेट्स होते हैं। क्या होते हैं, ऑड नंबर ऑफ ऑर्डिनेट्स होते हैं, तभी हम यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। उसका जो एरिया कैलकुलेशन का फॉर्मूला होता है वो आपका D by three A naught plus के A N, 4 times of even value जो इवन ऑर्डिनेट्स है, plus 2 times of odd values, उन पे हम काम करते हैं जब भी हम इसको कैलकुलेट कर पाएँगे, वरना हम कैलकुलेट नहीं कर पाते। तो मिनिमम आपके 3 ऑर्डिनेट्स हो और जो ऑड नंबर ऑफ ऑर्डिनेट्स हो उस पर हम काम कर सकते हैं, तभी हम यहाँ पे यूज कर पाएँगे। क्वेश्चन नंबर 33 करेंगे। ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आजकल आ रहे हैं, जो आपकी एग्जाम हो रहे हैं, एल एम आर सी का हो गया या फिर आपके असिस्टेंट मैनेजर का एग्जाम हो गया, वहाँ पे ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जो क्या बोला आपसे, the following offset were taken from the survey line to be to a hedge, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्टेंस दी हुई है, यहाँ पे आपको ऑफसेट दिया हुआ है। The area between the survey line and the hedge is trapezoidal method. आपको ट्रेपेजोइडल मेथड के, अ, करस्पॉन्डिंग यहाँ का जो एरिया है वो कैलकुलेट करना है। हाँ जी, जेपीजी आप ले सकते हैं क्लास, उसके लिए भी बेस्ट क्लास है, कर लीजिए।
हाँ बेटा कर लोगे, तीन महीने की तो बात है यार। भाई आपका जो अभी आपने कोर्स परचेज किया होगा दिसंबर में, जनवरी फरवरी मार्च, तीन महीने बच रहे, तीन महीने में आप कोर्स कंप्लीट कर लीजिए अपना, ठीक है। मार्च में आपके पास क्वेश्चन प्रैक्टिस करूंगा, एक महीने के अंदर क्वेश्चन प्रैक्टिस खत्म हो जाएगा आपका। छह महीने की validity is more than sufficient, आपको पूरे साल थोड़ी जाना है, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखो यहाँ पे, ऐसे क्वेश्चन की मैं बात करूं तो इस क्वेश्चन में पहले मुझे एक बात बताओ, जो जीरो से पांच हुआ तो पांच का डिफरेंस आया, पांच से दस का पांच का डिफरेंस आया, फिर आपका पांच का डिफरेंस आया, फिर आपका पांच का डिफरेंस आया। लेकिन जैसे ही आप बीस से तीस गए और तीस से चालीस गए तो क्या ये डिफरेंस आपका बढ़ नहीं गया? यहां से ये दस का डिफरेंस आया, ये आपका दस का डिफरेंस आया। तो एक बात बताओ मुझे, जो आपका बीस तक है, हमें बीस तक हम एक वाली वैल्यू पे काम कर सकते हैं, लेकिन जो बची हुई है आपके पास मतलब छह तक, छह तक हम एक ऑर्डिनेट पे काम कर सकते हैं, क्योंकि वहां पे जो डिफरेंस है आपके पास दो दो के बीच का ऑर्डिनेट का वो सेम है। उसके बाद जो ऑर्डिनेट का डिफरेंस है वो आपका क्या हो गया, अलग अलग हो गया है। तो हमें दो बार यहां पे ट्रेपेजॉइडल मेथड को यूज करना पड़ेगा। तो कैसे, थ्री प्लस के जो लास्ट वाला है वो क्या है, six divide by two plus four plus five point five plus के फाइव। ये आपने एक कोऑर्डिनेट बनाए और इसमें जो बीच का डिफरेंस है वो आपका पांच का है। ये आपका एक एरिया हो गया। अब जो बचा हुआ ए वन मान लेता हूं मैं इसको, ए टू का जो एरिया होगा वो किसका होगा, जो बीस तीस चालीस पे हुआ, क्योंकि यहां पे क्या है, जो डिफरेंस है वो आपका दस का आ रहा है। कौन अमित जी? बेटा मैं किसी अमित जी को नहीं जानता, कौन अमित जी की बात कर रहे हो आप? बहुत सारे अमित जी हैं यहाँ पे, ठीक है। अब पता नहीं आप कौन से अमित जी की बात कर रहे हैं, किसको कोबरा ने काट लिया। सिक्स प्लस के four point five divide by two plus four into ten. यहां से क्या होगा, आपके पास एरिया ए वन और ए टू कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। ए वन ए टू का जो एरिया है यहां पे आप कैलकुलेट हो जाएगा और इन दोनों का जो समेशन है वो आप करेंगे, वहां से आपका टोटल एरिया कैलकुलेशन हो जाएगी, ठीक है। तो ये नहीं कि क्वेश्चन देखा और जल्दी जल्दी में कर दिया, पहले क्वेश्चन की भावनाओं को समझो। आप सबकी भी भावना होंगी, मेरी भी भावना है, ठीक है। तो ये जो मेरी भावना है वो मुझसे बोल रही है कि भैया यहां तक, भैया नहीं बोल रही खैर मुझे वो, पर वो बोल रही है कि भैया, फिर भैया, तो ये भैया जो वर्ड है इसकी वजह से हम परेशान होते हैं कि तीन चार फाइव पॉइंट फाइव पांच छह, यहां तक जो डिफरेंस है वो पांच पांच का डिफरेंस है, और जो बचा हुआ है वो क्या है, वो आपके पास दस दस का डिफरेंस है। तो हमें वो चेंज करना पड़ेगा और इसलिए हम यहाँ पे ए वन ए टू का जो वैल्यू है वो कैलकुलेट करेंगे। अच्छा क्वेश्चन है, मस्त क्वेश्चन है, झकास क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट करिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर करेंगे।
चलो बेटा जेपी इतना पढ़ लो तो मैनेजर बन जाओगे, कहाँ कोबरा वोबरा में घूमते फिर रहे हो। सर, सर भैया मेरी सुन लो बेटा, जितने कोर्स की, आ, हम कम कर, कर सकते हैं हमने कर दिया है, ठीक है। मास्टर की मेहनत भी आप देख भी रहे होंगे, आठ आठ घंटे क्लास चल रही है, तो जितने कम प्राइस हो सकते हैं उसमें हम आपको देते हैं, मिनिमम प्राइस में देते हैं, उससे हम कम नहीं कर पाएँगे। चलिए, for locating an inaccessible point with the help of only a plane table on one should use. यदि हमें इनएक्सेसिबल पॉइंट को मेजर करना है तो हम कौन से मेथड पे काम करते हैं, तो we will use the intersection method. इस पे काम करते हैं, इंटरसेक्शन मेथड पे काम किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना। नेक्स्ट करिए, with the following error is a more severe in the plane table survey. Plane table survey के अंदर बहुत सारे एरर हो सकते हैं, लेकिन सबसे जो सीवियर एरर होगा वो कौन सा होगा, ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। With the following error in the more severe in the plane table surveying. देखो प्लेन टेबल surveying के अंदर सबसे जो सीवियर एरर है वो आपके पास क्या होता है, ओरिएंटेशन का डिफेक्ट है। यदि आपका ओरिएंटेशन का डिफेक्ट हो गया, आपका कैमरा यहाँ पे लगा हुआ है और मैं यहाँ देख के आपको पढ़ा रहा हूँ और पढ़ाए जा रहा हूँ, हाँ हाँ बताइए जी कैसे हैं आप, और सही चल रहा है, मेरी भावना मेरे अंदर ही है, मैं आपको ऐसे देख के पढ़ाऊं तो क्या आपको मजा आएगा पढ़ने में? तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोल देते हैं ओरिएंटेशन का डिफेक्ट, ठीक है। जहाँ पे मेरा कैमरा है वहीं पे मैं ओरिएंट हूँ जाके, तो तभी आप क्या होगा, तभी हम मेजरमेंट कर पाएँगे ना सामने, इसको हम बोल देते हैं ओरिएंटेशन डिफेक्ट। सबसे बड़ा डिफेक्ट यही होता है आपके पास क्या, surveying के अंदर। तो आंसर क्या है इसका, आंसर जगह यहाँ पे डिफेक्टिव ओरिएंटेशन हम करते हैं, बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। आज के लिए इतना ही काफी रखते हैं क्योंकि मेरे पास टाइम की थोड़ी कमी है। कल मेरी सुबह साढ़े नौ बजे क्लास है आपकी ऑफलाइन, आ, उसमें मैं इरिगेशन पढ़ा रहा हूँ आपके मेंस के अंदर। तो भाई अभी मैं क्वेश्चन यहीं पे छोड़ता हूँ, वैसे तो क्वेश्चन आपके 50 से ऊपर है, लेकिन वहाँ पे मैं आपको क्वेश्चन दे दूँगा। मेरी जो टेलीग्राम की आईडी है उसको ध्यान रखना, हम वहाँ पे बात भी करते हैं। जैसे आप क्या है अभी सिर्फ आप कमेंट कर रहे हैं, वहाँ आप मुझसे, आ, फेस टू फेस बात भी कर सकते हैं, ठीक है। तो वो क्या है वो ध्यान रखेंगे, अवनीश शर्मा के नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है, अवनीश शर्मा। कुछ वहाँ पे आपको फर्जी भी मिलेंगे, लेकिन एक अवनीश शर्मा के नाम से है, वो आप ध्यान रखेंगे, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए, हम वहाँ पे बात भी करते हैं, आप मुझसे बात भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसकी जो पीडीएफ है वो मैं वहाँ पे डाल दूँगा, जो पीडीएफ है वो वहाँ पे डल जाएगी, उसका ध्यान रखेंगे। और साथ में कल मैं आपको एक नया सब्जेक्ट लेके आऊँगा, वहाँ पे काम करूँगा। कल का जो सब्जेक्ट है वो हम एनवायरमेंट, जो जो आ रहे हैं आपके सब्जेक्ट वही काम करेंगे, एनवायरमेंट हो गया, फ्लूइड हो गया, ठीक है, इन पे काम करेंगे।
SSC JE complete batch हम लेके आएंगे, वो आपका लाइव चलेगा, वो हमारा मार्च में स्टार्ट होगा, लेकिन अभी क्या है रिकॉर्डेड ही चलेगा अभी, अभी कोई हमारे पास टाइम नहीं है। मेंस का बैच चल रहा है अभी, ठीक है, तो उसमें हम बिजी हैं अभी, तो इसलिए आपके पास बैच नहीं आ रहा है जो लाइव आता है प्री के लिए। जल्दी हम वो खत्म करके इधर आएंगे, तो फिर आपका जो, अ, लाइव बैच है प्री के लिए और आपका जो नॉन टेक है टेक्निकल, दोनों को साथ में कंबाइन करके पढ़ाया जाएगा, तो वो आपके लिए जल्दी स्टार्ट होगा, ठीक है बेटा। वो उसके लिए टाइम, थोड़ा सा टाइम दे दो मुझे, एक ही आदमी हूं मैं, मेरे पास समय की कमी है, मैं भगवान नहीं हूं कि मेरे दस हाथ हैं दस शरीर हो जाएंगे। तो पहले हम एक चीज़ को कंप्लीट करते हैं, उसमें पूरा एफर्ट्स देते हैं, उसके बाद दूसरी चीज़ स्टार्ट करते हैं। ये नहीं कि सत्तर चीज़ स्टार्ट कर ली और सब में कुछ नहीं दे पा रहे हैं, तो एफिशिएंसी डाउन हो जाती है बेटा। तो अभी मेंस पे थोड़ा फोकस चल रहा है, और प्री के अंदर जो रिकॉर्डेड क्लासेस हैं वो बेस्ट क्लास हैं, उन पर आप काम कर लीजिए। और जल्दी ही हम आपके पास क्या लाएंगे, दो बैच लेके आएंगे, जो आपका एक लाइव बैच है SSC JE के लिए वो वाला, और दूसरा जो क्वेश्चन प्रैक्टिस बैच है वो। टीसीएस की जो पूरी बुक है मैं बना रहा हूँ, आपके बहुत सारे पेपर होते हैं जो टीसीएस करवाता है, उनके सारे सॉल्यूशन मैं आपको एक बुक के अंदर दे दूंगा। जल्दी ही मैं आपके बाजार में और आपके पास वो बुक आ जाएगी, ठीक है। अभी जो हमने बुक बनाई है वो सिर्फ मेंस की बनाई है। मेंस की बुक आपकी अभी कल परसों में बन जा रही है पूरी टोटल, और वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। उसमें आपके पास क्या होंगे, दो हज़ार बीस तक के सारे पेपर होंगे जो प्रीवियस ईयर में आए हैं, ओके। प्री का रिजल्ट कब तक आएगा, आने वाला ही है, रास्ते में ही है, ठीक है। बस ये देखो, यहीं एक घर है कालू का, पास में ही एक कालू रहा है और रामू रहा है, रामू के जो घर के पास है ना वहीं रुका हुआ है रिजल्ट आपका। उसके बाद, अ, बस उससे, अ, परमिशन ले रहा है और आ जाएगा। तो अभी रात है और कल सुबह है, फिर परसों, तो दो तीन दिन में आ जाएगा, ठीक है। जैसे वो कालू घर से बाहर निकलेगा और रामू घर के पास आ जाएगा, तो वहीं में आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। ड्रामे बाजो, आ जाएगा रिजल्ट भाई, आने वाला है रिजल्ट आपके पास, ओके। सीपीओ का रिजल्ट आ चुका है, आपका रिजल्ट भी जल्दी आने वाला है, टेंशन मत लो, गॉट इट। मिलते हैं फिर आपके नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय। कल मैं फिर मिलूं आपको नाइन थर्टी पे, तब तक के लिए बाय बाय। आरआरबी जेई के लिए भी हम स्टार्ट करेंगे भाई, पहले अभी आप जो क्लास चल रही है उसके ऊपर ध्यान दे लो, ये पढ़ लो, और फिर हम वो भी स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।